महिलाएँ अक्सर शिकायत करती रहती हैं कि उनकी hair growth नहीं होती है। भारत और इसके आसपास के देश हैं, इन सब में महिलाएँ ज़्यादातर लंबे बाल रखना पसंद करती हैं। तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ग्रोथ कैसे होती है बालों की और उस ग्रोथ के लिए अपने को क्या करना चाहिए। मैं हूं Dr. Shukla, एक डर्मेटोलॉजिस्ट। देखिए, बाल जो उगते हैं अपने स्किन से, वो उगते हैं एक स्ट्रक्चर से जिसको हम बोलते हैं हेयर फॉलिकल। ये हेयर फॉलिकल का जो नीचे का हिस्सा होता है वो बल्ब टाइप होता है और इस बल्ब के अंदर ही बहुत सारे सेल्स होते हैं और वो सेल्स डिवाइड होते रहते हैं और डिवाइड होके एक केराटिन बनाते हैं। केराटिन नाम की एक प्रोटीन होती है, वो बनाते हैं और ये डिवीजन होता रहता है और ये केराटिन बनती रहती है और वो बाल आगे खिसकता जाता है उस फॉलिकल के अंदर और सेल्स डिवाइड होते थे और इस तरह से लंबाई बढ़ती चली जाती है। तो ये जो बालों का डिवीजन है, इसी पर आपकी hair growth डिपेंड करती है। ये जो डिवीजन है एक साइकिल का हिस्सा है, बालों की हेयर साइकिल होती है। इसमें जो डिवीजन वाला जो फेज होता है इसको हम ग्रोथ फेज कहते हैं या एनाजन फेज कहते हैं। ये फेज दो से आठ साल तक चलता रहता है, यानी इस पीरियड तक आपके बालों की ग्रोथ होती रहती है। उसके बाद ये ग्रोथ बंद हो जाती है और फिर बाल उसके बाद एक दूसरे फेज में पहुंच जाते हैं जहां पे वो रेस्ट करते हैं। इसको रेस्टिंग फेज या टीजन फेज कहते हैं। ये फेज दो से तीन महीने तक चलता है। उसके बाद बाल अलग हो जाता है नीचे से जड़ से और एक नया बाल उगना चालू हो जाता है, यानी फिर एनाजन फेज चालू हो जाता है। वो जो नया बाल होता है वो पुराने बाल को पुश करता है ऊपर और उससे बाल गिर जाता है। तो इस तरह से साइकिल चलती रहती है। अब ये जो साइकिल है, ग्रोथ फेज है, ये जनरली दो से आठ साल तक चलता रहता है। अब जितनी ये साइकिल लंबी होगी आपकी ग्रोथ उतनी ही होगी, क्योंकि बालों की ग्रोथ जो है अपने अमूमन औसतन अपने जो सिर के बाल हैं वो एक सेंटीमीटर पर मंथ बढ़ते हैं और वैसे इसका रेंज है पॉइंट सिक्स से लेके और थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर तक। तो अगर बाल आपके इस हिसाब से एक सेंटीमीटर पर मंथ बढ़ते हैं तो आपके अगर हम ये मान लें कि ग्रोइंग फेज आपका पाँच साल का आता है तो पाँच साल के अंदर आपका सिक्सटी सेंटीमीटर बाल बढ़ेंगे, यानी आपके दो फुट बालों की लंबाई होगी। तो अगर आपकी ग्रोइंग फेज ज़्यादा है, ग्रोथ फेज ज़्यादा है तो बालों की लंबाई ज़्यादा होगी, अगर ग्रोथ फेज कम है तो बालों की लंबाई कम होगी। तो अब ये जो बालों की लंबाई है ये बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जेनेटिक्स, कि आपके जीन्स कैसे हैं। अगर आपके जीन्स में ये है कि आपके बाल लंबे हैं तो फिर आपकी ग्रोथ साइकिल बड़ी होगी, आपकी ग्रोथ फेज बड़ा होगा। अगर आप जीन्स ऐसे लेके आए हैं जिसमें छोटे बाल की हैं तो उस हिसाब से आपकी ग्रोथ साइकिल भी कम होगी। तो ये एक तो जेनेटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरा है एज। एज के साथ जब जो ही एज बढ़ती चली जाती है ये ग्रोथ फेज कम होता चला जाता है और उस हिसाब से आपके बालों की लंबाई भी कम हो जाएगी। इसलिए जिनकी उम्र ज़्यादा है उनको ये उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि उनके बालों की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी। इनके अलावा आपके बालों के मोटाई पर भी निर्भर करता है। जिन लोगों के बाल मोटे होते हैं उनकी लेंथ ज़्यादा होती है, जिनके पतले होते हैं उनकी लेंथ कंपेरेटिवली कम होती है। अब जानते हैं कि बालों के हम ग्रोथ को कैसे बढ़ाएं। देखिए, बालों की ग्रोथ बढ़ाने के लिए और उसकी या इसको जो कुछ भी अच्छी ग्रोथ है आपको, तो उसको मेंटेन करने के लिए आपके दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। एक फैक्टर है आपका न्यूट्रिशनल फैक्टर कि बालों को किस तरह से न्यूट्रिशन मिलता है, और दूसरा फैक्टर है आपके बालों की केयर कैसे करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि बालों की ग्रोथ हेयर साइकिल के अंदर सेल्स के डिवीजन के कारण से होती है, इसलिए उन सेल्स को आपको न्यूट्रिशन पहुंचेगा तब उसकी ग्रोथ होगी, तब उसके डिवीजन्स होंगे। तो जनरली जो क्लेम आते हैं, बहुत सारे शैम्पूज आते हैं, बहुत सारे ऑयल्स आते हैं या सीरम्स आते हैं जिनसे कहते हैं इसके लगाने से बाल आपके लंबे हो जाएंगे, वो क्लेम सही नहीं है, क्योंकि ग्रोथ अंदर से होगी, बाहर से ग्रोथ नहीं होगी। इसलिए जो सेल्स जो डिवाइड होंगे उनकी साइकिल बढ़ेगी तब जाएगी, और उनकी बढ़ाने के लिए आपको ब्लड के थ्रू न्यूट्रिएंट्स से वहाँ पे ब्लड सप्लाई होती है और ब्लड सप्लाई से न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, ऑक्सीजन मिलती है, तो न्यूट्रिएंट्स का आपका ध्यान रखना पड़ेगा। तो आपका न्यूट्रिशन अच्छा होगा तो फिर आपके बालों की ग्रोथ भी अच्छी होगी। न्यूट्रिशन में आपको बैलेंस डाइट होनी चाहिए। बैलेंस डाइट में आपकी सब चीज़ें होनी चाहिए, जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट सब होना चाहिए। लेकिन इसके साथ ये भी ध्यान रखना चाहिए कि आपको प्रोटीन की मात्रा अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि बाल जैसे मैंने बताया ये केराटिन होती है, प्रोटीन होती है, इसमें सारी प्रोटीन यूज हो रही है। इन प्रोटीन के अलावा आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि आपकी डाइट जो है रेस्ट्रिक्टिव नहीं होनी चाहिए। रेस्ट्रिक्टिव मतलब ये है कि कई लोग कहते हैं कि हमें ये नहीं अच्छा लगता, हम ये नहीं खाएंगे, हम हमने ये चीज़ छोड़ दी क्योंकि हमको एलर्जी करती है। बहुत सारी चीज़ें जोड़ लेते हैं कि ये चीज़ हमको नहीं खानी है। उसका नतीजा ये होता है कि आपकी बैलेंस डाइट नहीं होती है और बहुत सारी चीज़ों की आपकी कमी हो जाती है और आपकी ग्रोथ नहीं हो पाती है। इसलिए डाइट में आपको सब कुछ खाना चाहिए, उसमें बैलेंस डाइट होनी चाहिए। इनके अलावा आपको न्यूट्रिएंट्स के अंदर प्रोटीन्स के अलावा, बैलेंस डाइट के अलावा आपको मिनरल्स चाहिए, आपको एंटीऑक्सीडेंट्स चाहिए और आपको विटामिन्स चाहिए। इन सब के लिए आपको ग्रीन वेजिटेबल्स लेना है, आपको आपको फ्रूट्स लेने हैं और ये सब चीज़ें आपकी डाइट में होंगी तो आपकी ग्रोथ अच्छी होगी। अब जैसे आपके विटामिन्स के लिए लेते हैं, विटामिन के लिए आपको विटामिन बी जिसमें बायोटिन भी शामिल है, vitamin B, vitamin D, vitamin A और विटामिन ई, अगर इन विटामिन्स की कमी होएगी तो आपके ग्रोथ पे फ़र्क पड़ेगा, ग्रोथ कम हो सकती है। इसी तरह से मिनरल्स का आपको चाहिए, जिंक है, सेलेनियम है, ये भी आपको आवश्यक है कि आपके ग्रोथ के लिए। इसी तरह एंटीऑक्सीडेंट्स होने चाहिए, तो एंटीऑक्सीडेंट एंटीऑक्सीडेंट्स हमको फ्रूट्स से और वेजिटेबल से मिल जाते हैं। तो ये सब चीज़ें अगर आपकी डाइट में होंगी, इसी तरह ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स हैं, उनकी भी हमें आवश्यकता है। तो ये सब चीज़ें हमारी डाइट में होंगी तो हमारी ग्रोथ अच्छी होगी।
इन चीज़ों के अलावा, न्यूट्रिएंट्स के अलावा और दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके बालों की ग्रोथ के लिए। वो एक तो यह है कि आपकी स्लीप अच्छी होनी चाहिए। स्लीप आपकी सात से आठ घंटे की होनी चाहिए, क्योंकि स्लीप अच्छी होगी तो उससे मेलाटोनिन नाम का जो हार्मोन होता है वो रिलीज होगा और उस हार्मोन से बालों की ग्रोथ अच्छी होती है। इसी तरह से आपका स्ट्रेस लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको किसी तरह का स्ट्रेस होगा तो बालों की जो हेयर साइकिल जो मैंने आपको बताई उसमें जो ग्रोथ फेज है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, वो छोटा हो जाएगा और आपके ज़्यादा बाल टीलोजन में पहुंच जाएंगे, रेस्टिंग फेज में चले जाएंगे, यानी बाल ज़्यादा गिरेंगे, तो उस हिसाब से आपके बालों की लंबाई कम हो जाएगी। इसलिए स्ट्रेस को दूर करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और स्ट्रेस दूर करने के लिए सबसे अच्छा साधन होता है मेडिटेशन करना, योगा करना, एक्सरसाइज करना। इससे आपका स्ट्रेस लेवल कम हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें तो जनरल चीज़ें थीं जिनके द्वारा बालों की ग्रोथ होती है। ये अंदर से ग्रोथ होगी, बाहर से किसी सीरम लगाने से बालों की ग्रोथ नहीं हो पाएगी। अब वो चीज़ें अपने को देखनी है कि बालों की केयर कैसे करें जिससे ग्रोथ हो रही है उस ग्रोथ में कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो, बाल ग्रो कर रहे हैं लेकिन वो टूटे नहीं आगे। तो केयर के लिए मैं आपको कुछ बताता हूँ। वैसे तो बालों की केयर के लिए मेरा एक अलग से वीडियो है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं डिटेल जानने के लिए। बालों की केयर में हमें सबसे पहले बालों को वॉश करने की ज़रूरत है। वॉश इसलिए करते हैं क्योंकि अपने तेल निकलता है, नेचुरल ऑयल निकलता है स्किन का, जिसे सीबम कहते हैं, वो इकट्ठा हो जाता है। धूल मिट्टी जो है एनवायरनमेंट में होती है वो सब इकट्ठी हो जाती हैं। इनको अपने को क्लीन करना है, रेगुलरली क्लीन करना है। कोई भी ऐसा शैम्पू लें जो सॉफ्ट हो, जेंटल हो, जिसमें केमिकल्स कम से कम हो, अच्छी कंपनी का हो, उससे आप शैम्पू कर सकते हैं। और ये शैम्पू कम से कम हफ्ते में एक बार कर लीजिए, एक बार कर सकते हैं, दो बार कर सकते हैं। ज़्यादा शैम्पू नहीं करें, ज़्यादा शैम्पू करने से बालों को नुकसान होगा और केमिकल्स अगर उसमें ज़्यादा पड़े होंगे तो भी नुकसान होगा। इसलिए अगर आप नेचुरल शैम्पू लेना चाहें तो वो आप ले सकते हैं, जैसे शिकाकाई है, आंवला है, ये सब चीज़ें ऐसी हैं जिनसे जो नेचुरल चीज़ें हैं इनसे भी आप शैम्पू कर सकते हैं। शैम्पू करने के बाद अक्सर लोग कंडीशनर लगाते हैं, लेकिन सबको कंडीशनर लगाना आवश्यक नहीं है। कंडीशनर केवल उन लोगों को लगाना चाहिए जिनके बाल बहुत ड्राई हैं, जिनके रफ हैं, उनको कंडीशनर लगा सकते हैं। और कंडीशनर में आप नेचुरल कंडीशनर यूज़ करें, जैसे कि कोकोनट ऑयल है, वो बड़ा अच्छा कंडीशनर है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि बालों को धोने के बाद में, शैम्पू करने के बाद में आपको जो बाल सुलझाना है वो गीले बालों को नहीं सुलझाएं, आप उनको ड्राई होने दें, क्योंकि गीले बालों को अगर करेंगे तो उनके टूटने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। बाल सुलझाने के लिए आपको कंघे का जो इस्तेमाल करते हैं वो ध्यान रखें कि पतला बारीक कंघा नहीं होना चाहिए, बारीक कंघी नहीं होनी चाहिए, मोटे होने चाहिए, ब्रश भी होना चाहिए, वो मो-, मोटे दांतों वाला होना चाहिए। एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि बालों पे कोई भी हीट का प्रयोग नहीं होना चाहिए, जैसे स्ट्रेटनिंग करने के लिए या कर्लिंग करने के लिए हीट का यूज़ करते हैं वो नहीं होना चाहिए। इसी तरह से बालों को सुखाने के लिए जो ड्रायर यूज़ करते हैं उसमें भी हीट का प्रयोग नहीं होना चाहिए, क्योंकि हीट के कारण से बालों को नुकसान होता है। और इसी तरह से अगर आप गर्म पानी यूज़ करेंगे बालों को साफ़ करने के लिए, वॉश करने के लिए, तो वो भी नुकसान करेगा। बालों में ज़्यादा सन एक्सपोजर भी नुकसान करता है, इसलिए आप अगर आपको धूप में ज़्यादा जाना है तो आपको हैट का प्रयोग करना चाहिए या किसी कैप का प्रयोग करना चाहिए, जिससे अल्ट्रावायलेट लाइट जो होती है वो बालों को डैमेज करती है, उससे आप बच सकें। अगर आपको स्विमिंग पूल में जाना है तो ध्यान रखें कि आपके सिर के ऊपर कैप होनी चाहिए कि उससे, क्योंकि क्लोरीन जो होती है स्विमिंग पूल के पानी के अंदर, वो क्लोरीन बालों को नुकसान पहुंचाती है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है बालों की ग्रोथ मेंटेन करने के लिए या अच्छी ग्रोथ के लिए कि आप हेयर कलर का इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि हेयर जो परमानेंट कलर या जो सेमी परमानेंट कलर्स होते हैं वो बालों को नुकसान करते हैं। उनको एलर्जी तो होती है, एलर्जी के अलावा बालों को डैमेज करते हैं। इसलिए जहाँ तक हो सके हेयर कलर का इस्तेमाल नहीं करें केमिकल्स वाले। अगर आपको कलर इस्तेमाल करना ही है तो नेचुरल जो आप मेहंदी का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी खुद आपको तैयार करनी पड़ेगी। बाजार की जो मेहंदी आती है वो आपको नुकसान, उसमें केमिकल्स हो सकते हैं और वो आपको नुकसान कर सकते हैं। तो बालों की ग्रोथ के लिए दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एक तो आपका न्यूट्रिशन अच्छा होना चाहिए और दूसरा आपकी हेयर केयर अच्छी होनी चाहिए। किसी बाहर के सीरम से या ऑयल से या किसी शैम्पू से आपके बालों की ग्रोथ बढ़ने वाली नहीं है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए आपसे आज्ञा चाहता हूँ। धन्यवाद।